नमस्कार, LIVE10NEWS देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं तनु। सुप्रीम कोर्ट ने बिहार सरकार को जबरदस्त फटकार लगाई है। दरअसल नीतीश सरकार ने शराबबंदी कानून के तहत पकड़े गए आरोपियों की जमानत के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में कई अपील दायर की है। ऐसे ही कुछ मामलों की सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने नाराजगी जताते हुए बिहार सरकार से कहा कि इन केसों ने अदालतों का दम घोट रखा है और पटना हाई कोर्ट के 14-15 जज सिर्फ इन्हीं मामलों की सुनवाई करते हैं। चीफ जस्टिस एनवी रमन के नेतृत्व वाली बेंच ने अपने आरोपियों की जमानत के खिलाफ बिहार सरकार की ओर से दायर याचिकाओं को खारिज कर दिया। प्रधान न्यायाधीश न्यायमूर्ति एनवी रमन के नेतृत्व वाली पीठ ने बिहार सरकार के इस दलील को खारिज कर दिया कि आरोपियों से जब्त की गई शराब की मात्रा को ध्यान में रखते हुए वजह के साथ जमानत आदेश पारित करना सुनिश्चित कराया जाए और इसके लिए दिशा निर्देश तैयार हो। इस पर चीफ जस्टिस ने भड़कते हुए कहा, आप जानते हैं कि शराबबंदी कानून में पटना हाई कोर्ट के कामकाज को कितना प्रभावित किया है और वह अदालत अब किसी मामले को सूचीबद्ध करने में एक साल का समय ले रही है। बिहार की सभी अदालतें शराबबंदी मामलों पर ही सुनवाई से घिरी है। सीजेआई रमन ने आगे कहा कि मुझे बताया गया है कि पटना हाई कोर्ट के 14-15 जज हर दिन इस जमानत के मामले को सुन रहे हैं। इसकी वजह से कोई और मामले पर सुनवाई नहीं हो पा रही है। इसी के साथ सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश ने राज्य सरकार की तरफ से शराबबंदी मामले में हुई जमानतों के खिलाफ दायर 40 अपीलों को एक साथ ठुकरा दिया। शराबबंदी से जुड़े मामलों पर सुप्रीम कोर्ट की यह टिप्पणी काफी महत्वपूर्ण है। दरअसल सीजेआई रमन ने हाल ही में आंध्र प्रदेश के अमरावती में एक समारोह में बिहार के शराबबंदी कानून का जिक्र किया था और कहा था इसकी वजह से राज्य की अदालतों और उच्च न्यायालय में बहुत सारे जमानत आवेदन खाली है। उन्होंने कहा था कि कानून बनाने में दूरदर्शिता की कमी सीधे तौर पर अदालतों को अवरुद्ध कर रही है। ऐसी तरह ताज़ा खबरों को देखने के लिए आप जुड़े रहे LIVE10NEWS के साथ। अगर आप ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को जरूर लाइक कीजिएगा। साथ ही अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।